नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल RealQuickAnalysis पर। तो चलिए अब बिना समय को गवाए हम जल्दी से चर्चा करते हैं आज के टॉपिक की।
यह हम सभी का आग्रह बहुत लंबे समय से रहा है कि डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग भारत में बढ़नी चाहिए, ताकि दुनिया के सबसे बड़े इंपोर्टर के रूप में गिना जाने वाला भारत न केवल अपनी जरूरत को खुद पूरा कर सके, बल्कि दुनिया को भी डिफेंस इक्विपमेंट एंड कंपोनेंट्स की सप्लाई कर सके। ग्लोबल डिफेंस सप्लाई चेन में भारत की भागीदारी बढ़े, इसी दिशा में एक बहुत लंबी छलांग लगाई है भारतीय company Tata Boeing aerospace limited ने, जिसने टाटा एडवांस्ड सिस्टम लिमिटेड और बोइंग के बीच समझौते के बाद साल 2015 में जन्म लिया था। और आज देखिए, अपाचे अटैक हेलीकॉप्टर के सौवें Fuselage को बनाकर उसे बोइंग की अमेरिका में स्थित फैक्ट्री के लिए एक्सपोर्ट किया जा रहा है, जहां पर हेलीकॉप्टर असेंबली लाइन में इसका इस्तेमाल किया जाएगा। शायद आपको पहले से बेहतर जानकारी हो कि Fuselage विमान की बॉडी का मुख्य हिस्सा होता है, जिसमें इंजन, विंग्स और टेल इत्यादि शामिल नहीं होते हैं। यहाँ पर गौर करना जरूरी है कि कंपनी बनी ही तो साल 2015 में थी, फिर फैक्ट्री का कंस्ट्रक्शन हुआ और पिछले तीन सालों में लगातार काम करने के बाद अपाचे हेलीकॉप्टर की सौवीं बॉडी का कंस्ट्रक्शन पूरा हो चुका है। और तो और Fuselage के अलावा यह कंपनी अपाचे हेलीकॉप्टर के लिए अन्य कंपोनेंट्स का भी उत्पादन करती है। और थोड़े समय पूर्व हमने भी चर्चा की थी कि इस कंपनी के द्वारा भारत में ही 737 फैमिली के हवाई जहाज में लगने वाली वर्टिकल फिन के प्रोडक्शन के लिए एक नई लाइन को सेटअप किया जा रहा है। 16 देशों के द्वारा अपाचे अटैक हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल किया जाता है और इसकी डिमांड हाल फिलहाल खत्म तो होनी ही नहीं है, क्योंकि समय-समय पर बदलती जरूरत के हिसाब से इसमें अपग्रेड और मॉडिफिकेशन होता रहता है। कहने का मतलब यह है कि यदि एक बार बोइंग की सप्लाई चेन में भारत ने अपनी पैठ बना ली तो ऑर्डर हमें मिलते ही रहेंगे। अमेरिकन डिफेंस सोर्सिंग भारत से कितनी तेजी से बढ़ रही है, इसका अंदाजा सिर्फ इसी बात से लगाया जा सकता है कि पिछले दो सालों में बोइंग की भारत से खरीद चार गुना बढ़ गई है। जबकि दोस्तों, हमें हल्का सा अंदाजा है कि अपाचे हेलीकॉप्टर के Fuselage बनाना कोई बच्चों का खेल नहीं है, इसलिए टाटा बोइंग एरोस्पेस लिमिटेड के साइंटिस्ट, इंजीनियर्स और वर्कर्स को बहुत बहुत बधाई। परंतु हम साथ में अपेक्षा करते हैं कि धीरे-धीरे हम और भी अधिक कॉम्प्लेक्स कंपोनेंट्स का भारत में उत्पादन बढ़ाएं। उद्देश्य साफ है, American global defence supply chain में भारत का दखल बराबर बढ़ता जाना चाहिए। अब यह काम कोई रातों रात तो होगा नहीं, इसलिए जब तक प्रयास गंभीरता से किए जा रहे हैं तब तक हम भारतीय धैर्य के साथ प्रतीक्षा करने को भी तैयार हैं।
तो दोस्तों, ये था हमारा आज का एनालिसिस। I hope आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके आगे शेयर ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत अधिक धन्यवाद। जय हिंद।